आपका पति आप पर शक करता हो, आपके घर वाले आप पर शक करते हो, आपकी पत्नी आप पर, आप पर शक करती हो, या फिर आप किसी पर शक करते हो।
आज दुआ करते हैं कि आज प्रभु ये आपस में मिलकर परमेश्वर उन डाउट्स को दूर करे प्रभु, और मेल मिलाप उनके जीवन में आए।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आप पर कोई संदेह करता हो, शक करता हो, आपका पति आप पर शक करता हो, आपके घर वाले आप पर शक करते हो, आपकी पत्नी आप पर, आप पर शक करती हो, या फिर कोई व्यक्ति आपके ऑफिस में, या फिर कोई भी जो आप पर शक करते हो, या फिर आप किसी पर शक करते हो, आपके मन में किसी के प्रति कुछ संदेह उत्पन्न हो रहा है, डाउट उत्पन्न हो रहा है, या फिर उस पर शक हो रहा है, तो आज परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है। हो सकता है हमें से कुछ भाई बहन ऐसे भी हों जिन्हें खुदा पर ही शक हो, जिन्हें प्रभु यीशु मसीह पर ही शक हो कि प्रभु मेरी प्रार्थना का उत्तर देगा कि नहीं, वो मुझे स्वर्ग लेकर जाएगा कि नहीं, वो मेरे गुनाहों को क्षमा करेगा कि नहीं। हो सकता है आपको यीशु मसीह पर भी डाउट हो, और हो सकता है लोगों पर भी आपको डाउट हो, लोगों पर भी आपको संदेह हो, शक हो। तो आज परमेश्वर का वचन आपसे कहता है, यदि आप मेरे साथ में निकाल लेंगे मत्ती रचित सुसमाचार उसका 11 अध्याय 1 से 6 पद तक यदि आप देखेंगे तो वहां पर कुछ इस प्रकार से हुआ, जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को राजा हेरोदेस ने कैद में डाल दिया। वो इस समय जेल में है, बिना किसी गुनाह के वो जेल में डाल दिया गया। जब वो जेल में था और उसने प्रभु यीशु मसीह के बारे में सुना, प्रभु यीशु मसीह की चर्चाओं के बारे में सुना, कामों के बारे में सुना, तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपने दो चेलों को प्रभु यीशु मसीह के पास भेजा जेल से और कहा कि यीशु के पास जाना और उससे पूछो कि जो आने वाला था क्या तो वही है, क्या तो वही है जो आने वाला था, जिसके लिए पुराने नियम में या फिर भविष्यवक्ताओं ने भविष्यवाणियां की थी, क्या तो वही है या फिर हम किसी और की बाट जो हैं। यहां पर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के मन में एक संदेह उत्पन्न हुआ है, डाउट उत्पन्न हुआ है, यीशु मसीह पर शक उत्पन्न हुआ है कि सच में ये मसीहा है या नहीं। जबकि आप जानते हैं कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला ही है जो प्रभु यीशु मसीह का मार्ग सीधा करने के लिए आया, उसके लिए ट्रैक बनाने के लिए आया। वही है जिसने प्रभु यीशु मसीह को बपतिस्मा दिया, वही है जिसने कहा कि मैं उसकी जूती के बंद खोलने के लायक भी नहीं हूं, वही है जिसने पवित्र आत्मा को यीशु मसीह के ऊपर उतरते देखा, वही है जिसने गवाही दी कि यही परमेश्वर का पुत्र है।
यही वो मसीह है। और आज उस व्यक्ति के ही मन में संदेह उत्पन्न हो गया, आज उस व्यक्ति के ही मन में डाउट उत्पन्न हो गया जिसने प्रभु यीशु मसीह को परमेश्वर के रूप में बचपन में ही पहचान लिया या फिर बपतिस्मा देते समय ही पहचान लिया, वही व्यक्ति, उस व्यक्ति के मन में आज संदेह उत्पन्न हो रहा है। हो सकता है फिर आपके मन में भी संदेह उत्पन्न हो रहा हो। जब उसके मन में आ सकता है तो आप और मेरे मन में भी आ सकता है। और जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपने दो चेलों को प्रभु यीशु मसीह के पास भेजा और उन्होंने प्रभु यीशु मसीह से पूछा कि प्रभु, यूहन्ना ने कहा है, क्या तू वही है जिसके लिए भविष्यवाणियां की गई थी? क्या तू वही है जिसकी हम बाट जो रहे थे? क्या तू वही है जो जगत का उद्धार करता होगा? क्या तू वही है? तब प्रभु यीशु मसीह ने सीधे उन्हें उत्तर नहीं दिया। प्रभु यीशु मसीह चाहते तो उस उनसे कह देते कि यूहन्ना से कहना, हाँ मैं वही हूं। परंतु प्रभु यीशु मसीह ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि ऐसा तो कोई भी कह देगा, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने ऐसा नहीं किया। प्रभु यीशु मसीह ने उनसे कहा कि जो कुछ तुम देखते हो वो यूहन्ना को बता दो। और प्रभु यीशु मसीह वहां पर अंधों को चंगा कर रहे हैं, लंगड़ों को चला रहे हैं, सुसमाचार को बांट रहे हैं, ये सब काम कर रहे हैं। तब प्रभु यीशु मसीह ने उन चेलों से कहा कि तुम ये सब बातें यूहन्ना से कह दो। क्यों? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह जानते हैं कि यूहन्ना भविष्यवक्ताओं की बातों पर भरोसा करता है। यूहन्ना परमेश्वर के वचन में लिखी हुई भविष्यवाणी की बातों पर विश्वास करता है। वो जानता है कि जो आने वाला है, जो उद्धार करता है, उसके द्वारा अद्भुत आश्चर्य कर्म होंगे, और यदि उसे प्रमाण मिल जाए तो उसे विश्वास हो जाएगा कि यीशु ही वो उद्धार करता है। तब चले गए और यूहन्ना को उन्होंने बताया कि यीशु के द्वारा ऐसे ऐसे अद्भुत आश्चर्य कर्म होते हैं। और तब शायद यूहन्ना को यह श्योर हो गया कि यही वो उद्धार करता है। यूहन्ना के मन में संदेह आया क्योंकि वो इस समय विपरीत परिस्थिति में घिरा हुआ है, विपरीत परिस्थिति में घिरा हुआ है। शायद यूहन्ना ने सोचा होगा कि यीशु मसीह आएगा और मुझे इस जेल से छुड़ा कर लेकर जाएगा, क्योंकि मैं तो बेगुनाह हूं, मैंने तो कोई गुनाह नहीं किया, राजा ने मुझे कैद कर दिया है। इसलिए यीशु मसीह यदि उद्धार करता है, यीशु मसीह यदि इस जगत को छुड़ाने, छुटकारा देने के लिए आया, तो वो मुझे भी इस जेल से छुटकारा देगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तब उसके मन में संदेह आया, तब उसके मन में डाउट आया, तो उसके मन में शक आया। लेकिन सबसे अच्छी बात यहां पर हम देखते हैं कि यूहन्ना ने अपने संदेह को, उस डाउट को अपने मन में नहीं रखा, यीशु मसीह से पूछने के लिए भेजा। और जब यीशु मसीह के पास भेजा तो यीशु मसीह ने उनके डाउट को, उनके शक को क्लियर कर दिया। दोस्तों, आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि हो सकता है आपके मन में भी किसी के प्रति संदेह हो, या फिर हो सकता है आपके मन में परमेश्वर के ही प्रति संदेह हो, तो मैं आपसे कहूंगा यीशु के पास जाएं, उससे, उसके पास उस संदेह को लेकर के जाएं, वो आपके डाउट को समाप्त कर देगा, उस शक को दूर कर देगा, उस सब बातों को आपके सामने क्लियर कर देगा।
यदि आप आपस में भी संदेह करते हैं, डाउट करते हैं एक दूसरे पर, तो मैं आपसे कहूँगा यूहन्ना की तरह, जिस प्रकार से यूहन्ना ने दो चेलों को भेजकर अपने डाउट को क्लियर किया, उसी प्रकार से आप भी एक दूसरे के साथ में बैठकर बातचीत करके अपने संदेह को दूर करें। क्या पता आपके मन में ऐसे ही वो संदेह उत्पन्न हो रहा हो, झूठ वो संदेह उत्पन्न हो रहा हो, या फिर दुष्ट आपके मन में उस डाउट को लेकर के आ रहा हो और हकीकत कुछ और हो, हकीकत में कुछ ऐसा ना हो। जैसे आज यूहन्ना के मन में संदेह है कि यीशु वो नहीं है, लेकिन हकीकत में कुछ और है, यीशु वही है, उद्धार करता ही है। तब उसे पता चला कि हाँ, वास्तव में यीशु उद्धार करता ही है, मैं गलत सोच रहा था, परिस्थितियों में घिर के कारण संकट में पड़ा हुआ हूं, इसलिए मेरे मन में ये बात आई होगी। आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूँगा कि अपने डाउट को प्रभु यीशु मसीह के सामने बैठकर प्रार्थना करके वचन को पढ़ के क्लियर कर लें, या फिर अपने आपस के डाउट को एक दूसरे के साथ में बैठकर बातचीत करके क्लियर कर लें, क्योंकि जब आप इस प्रकार से करेंगे तो प्रभु आपके जीवन में कार्य करेंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
जय मसीह की। मैं सुंदर से शाम के लिए परमेश्वर पिता का धन्यवाद करता हूँ और धन्यवाद करता हूँ ब्रदर और सिस्टर का, जो हमारे लिए दिन रात प्रार्थना करते हैं। दो तीन महीने पहले मेरी बेटी की सानवी की तबीयत बहुत ख़राब थी, जो नौ महीने की है, और हमने उसको कई जगह दिखाया। कभी डॉक्टर बोलते थे रसोली है, कभी बोलते थे गांठ है, कभी बोलते थे इन्फेक्शन है। टेस्ट में अलग-अलग चीज़ें निकलती थी और हम परेशान हो चुके थे, असली वजह निकलती नहीं थी, तो हम इतने परेशान हो गए थे। मैंने, हमने दो तीन बार मैंने ब्रदर और सिस्टर से प्रार्थना कराई WhatsApp के द्वारा, तो उन्होंने हमारे लिए प्रार्थना की। अब वो बेटी एकदम चंगी भली है। परमेश्वर सिस्टर और ब्रदर को बहुत बहुत आशीष दे, उनके द्वारा उसने बच्चे को चंगा किया। मैं पिता का धन्यवाद करता हूँ बहुत बहुत।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सबने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं यीशु हमारे प्यारे पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए प्रभु यीशु मसीह। मेरे प्रभु आपके प्रेजेंस के लिए धन्यवादी हैं, आपके पवित्र आत्मा के लिए धन्यवादी हैं। आज पिता इन भाई बहनों के लिए भी प्रभु हम धन्यवादी हैं जो हमारे साथ मिलकर इस प्रार्थना में सहभागी बने हैं। और प्रभु सर्वप्रथम प्रभु यीशु मसीह हम सब मिलकर परमेश्वर आपके नाम को धन्यवाद करते प्रभु, क्योंकि तूने हम सबको पिता इस संगति का सहभागी बनाया परमेश्वर। और प्रभु आज हर एक जन आनंदित है परमेश्वर प्रभु, क्योंकि वो आनंद प्रभु तेरी ओर से उन्हें मिला है परमेश्वर। आज प्रभु अपनी सामर्थ, अपना बल, अपनी सामर्थ्य प्रभु इनमें दिखाएं परमेश्वर, अपनी प्रभु शांति इनके जीवन में दे प्रभु। और आज पिता परमेश्वर जो कुछ भी ये कहने के लिए प्रभु तैयार हैं, जो कुछ भी ये बांटने के लिए तैयार हैं, जो कुछ भी प्रभु इनके मन में आज है मेरे पिता, उसे वो आपके आगे रखने के लिए तैयार है परमेश्वर। प्रभु आज उन बातों को सुने, आज इनके जीवन के हालातों को सुने परमेश्वर, इनके परिस्थितियों को देखे परमेश्वर, और आज इनके प्रार्थना का उत्तर दे पिता। मेरे परमेश्वर प्रभु जो पहली बार इस प्रार्थना में शामिल हुए हैं खुदावंद, आज प्रभु यीशु मसीह जिस भी समस्या में प्रभु तेरे लोग बैठे हैं प्रभु, उसका समाधान इनके जीवनों में आए प्रभु। आज आप अपने लोगों को छू ले मेरे खुदा और उनके जीवन में अद्भुत करे मेरे प्रभु यीशु मसीह। मेरे प्रभु आज पूरे दिन भर में तूने संभाला, सुरक्षित रखा, जीवित रखा परमेश्वर। खौफ खतरों से, दुर्घटनाओं से, हर प्रकार की नेगेटिव बातों से, दुष्ट की योजनाओं से परमेश्वर तूने हम सब भाई बहनों को प्रभु बचा के रखा, क्योंकि प्रभु तू हमारा बचाने वाला परमेश्वर है प्रभु, तू प्रभु धन्य परमेश्वर है प्रभु यीशु मसीह। इसलिए मिलकर परमेश्वर प्रभु तेरे नाम की हम तारीफ करते हैं। हम घटे परमेश्वर और तू बढ़े मेरे खुदा, हमारे जीवनों में, हमारे कार्यों में प्रभु सिर्फ और सिर्फ प्रभु तू बढ़े प्रभु, क्योंकि प्रभु तू हमारे जीवन का प्रभु है, तू हमारा उद्धार करता है प्रभु, और तूने हमें जीवन दिया है प्रभु। आज इस जीवन, इस बहुमूल्य जीवन का पिता परमेश्वर प्रभु, हम पिता बहुत ही सावधानी के साथ प्रभु यीशु मसीह इस जीवन को हम रखने वाले हो सके। आज की शाम में प्रभु जिस आत्मिक भोजन के द्वारा प्रभु आपने हमारी आत्मा को तृप्त किया प्रभु, धन्यवाद देते हैं उस वचन के लिए। जब ये वचन प्रभु तेरे लोगों के जीवन में आता है तो प्रभु इस वचन के द्वारा परमेश्वर प्रभु अपने जीवन को प्रभु संवारने पाए पिता परमेश्वर प्रभु जी। आज पिता परमेश्वर प्रभु हमने इस बात को सीखा परमेश्वर कि कैसे जो डाउट्स हमारी लाइफ में आते हैं उन्हें किस प्रकार क्लियर किया जाए। प्रभु यूहन्ना के जीवन से आज प्रभु हमने इस बात को सीखा कि प्रभु जब वो डाउट में था तो उसने प्रभु यीशु मसीह चेलों को भेजा और पिता परमेश्वर उस डाउट को क्लियर किया। पिता परमेश्वर प्रभु आज ये शक, डाउट प्रभु तेरे लोगों के जीवन में भी आ रहा है पिता। नाना प्रकार के शक प्रभु उनके जीवन में है, बहुत सी गलत बातें उत्पन्न हो रही है पिता, जो डिस्टर्बेंस को क्रिएट कर रही है, जो रिश्तों को तोड़ रही है, जो रिश्तों में गड़बड़ियों को लेकर आ रही है, जो प्रभु आपस में परमेश्वर पिता कम्युनिकेशन गैप को लेकर आ रही है परमेश्वर। तो आज मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह, आज मैं दुआ करती हूँ आपके सामर्थ्य नाम से पिता, इन भाई बहनों के लिए पिता जिनके अंदर परमेश्वर वो शक पैदा होने के कारण प्रभु बातचीत करना बंद हो गया है, कम्युनिकेशन गैप हो गया है परमेश्वर। आज दुआ करते हैं कि आज प्रभु ये आपस में मिलकर परमेश्वर उन डाउट्स को दूर करे प्रभु, और मेल मिलाप उनके जीवन में आए। वो क्या, वो जो गैप है परमेश्वर, वो जो कम्युनिकेशन गैप है प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से दूर हो जाए परमेश्वर पिता। यीशु हस्बैंड वाइफ के बीच में प्रभु यदि कोई भी शक पैदा हो रहा है प्रभु, तो उस शक को दूर करे पिता, वो आपस में बातचीत करे प्रभु यीशु मसीह, और पिता बातचीत करके प्रभु हर एक वो संदेह को दूर कर सके पिता। मेरे प्रभु मैं दुआ करती हूँ प्रभु परिवारों में प्रभु इनके जॉब करने वाले क्षेत्र में, इनके काम करने वाले क्षेत्र में, या फिर प्रभु परिवार में प्रभु यदि फ्रेंड सर्कल में परमेश्वर आज ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट हो रही है जिसके कारण प्रभु रिश्ते टूटने पर है, सब कुछ खत्म होने पर है प्रभु, और एक दूसरे को पिता परमेश्वर प्रभु बहुत ही तुच्छ नजरों से प्रभु ये देख रहे हैं, तो प्रभु आज प्रार्थना है कि इनके जीवनों में कार्य करे प्रभु, इस शक को आप दूर करें मेरे खुदावंद। यूहन्ना की तरह प्रभु ये भाई बहन को भी आप ऐसा हियाव दे कि आपस में बातचीत करके खुदा उस डाउट को क्लियर करे खुदावंद। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, इस समय जितने भाई बहन प्रभु समस्या में हैं, परिवार में प्रभु जो लड़ाई झगड़े हैं, कलेश हैं पिता, जो स्टडी करते हैं प्रभु स्टडी से संबंधित प्रॉब्लम में है खुदावंद, प्रभु कॉम्पिटेटिव एग्जाम को लेकर प्रॉब्लम में है पिता, अपनी स्टडी को लेकर, अपने बच्चों को लेकर, उनकी संगति को लेकर प्रभु ये परेशान है खुदा, तो आज हर एक परेशानी को दूर कर पिता और इनके जीवन को संवार, इन्हें आशीषित कर मेरे प्रभु। आज की शाम में प्रार्थना करते विशेष रूप से जितने भाई बहन बिल्कुल इस जवानी के दिनों में परमेश्वर प्रभु डिप्रेशन में चले गए पिता, बहुत सी बातें प्रभु जो उन्हें दुख दे रही हैं, बहुत सी बातें प्रभु जो सोच सोच कर परमेश्वर रात दिन उस पर प्रभु ध्यान करते हुए प्रभु जो अपने आप को डिप्रेशन में चले जा रहे हैं खुदावंद, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु कि वो बातें जो इनको डिप्रेशन में लेकर जा रही है यीशु के नाम से उनके जीवन से दूर करते हैं पिता, उन्हें उस डिप्रेशन से बाहर निकलने में सहायता और मदद करे पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु, आज की शाम में विशेष रूप से धन्यवाद करती हूँ कि प्रभु तूने हम सबको पिता आज एक साथ प्रभु इस प्रार्थना में शामिल किया है पिता, इस यूनिटी को पिता परमेश्वर तूने दिया है। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, आज प्रभु हर एक के आंसुओं को पोंछे, जो आंसुओं में प्रभु इस समय प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु रो रो के परमेश्वर प्रभु कि आज उनके जीवन में जो समस्या है उसको लेकर प्रभु वो बहुत ज्यादा परेशान है खुदा, आज इनकी सुधि लेकर इनके दुखों को आनंद में बदल। इस समय जितने लोग रोग में, बीमारी में, दर्द में, तकलीफ में है मेरे प्रभु, मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ कि आप उन्हें छू लें और चंगा करें परमेश्वर, उनके शरीरों से उस बीमारी को दूर करें खुदा। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर पिता प्रभु कोई भी भाई बहन या फिर कोई भी बच्चा प्रभु इस प्रकार से प्रभु जिनका कोई भी बॉडी पार्ट परमेश्वर पूर्ण रीति से विकसित नहीं हुआ पिता, पूर्ण रीति से नहीं बना, यीशु के नाम से मैं प्रार्थना करती हूँ उस अंग को छू ले पिता, और वो अंग यीशु नासरी के नाम से मेरे पिता पूर्ण रीति से बनने पाए, क्योंकि प्रभु असंभव कार्य को संभव करने वाले यीशु आप हैं और आपका नाम सामर्थ्य है। उस सामर्थ्य नाम से पिता मैं इन बीमारों के लिए, उन भाई बहनों के लिए जिनका बॉडी पार्ट काम नहीं कर रहा है या फिर शरीर में कोई भी रोग है, कोई भी दुर्बल दुर्बलताएं हैं पिता, यीशु के नाम से प्रभु हम उनके लिए प्रार्थना करते हैं इसी समय वो चंगे हो जाएं। थैंक यू लॉर्ड जीसस, आपने चंगा किया, आपने चंगा किया प्रभु अपने वचन के अनुसार, क्योंकि पिता ये भाई बहन वो है जो तेरे डर भय में चलते हैं, ये तुझ पर भरोसा करते हैं और आपका वचन कहता है कि तुम्हारा शरीर भला चंगा और तुम्हारी हड्डियां पुष्ट रहेंगी। यस माय लॉर्ड, आज इस वचन को इस वचन को कोड करते हुए प्रभु ये भले चंगे रहें और इनकी हड्डियां पुष्ट रहें पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता इस समय पिता, आज रात्रि के समय परमेश्वर पिता इन भाई बहनों को सुकून भरी नींद दे पिता, ताकि प्रभु दिन भर के जो स्ट्रेस थी, प्रॉब्लम थी और सारी बातें प्रभु उन्होंने आपके ऊपर दे दिया है पिता, क्योंकि प्रभु आपका वचन कहता है कि आपका जुआ प्रभु यीशु मसीह सहज और हल्का है परमेश्वर पिता, जो तेरे पास आता है वो इस विश्राम को पाता है। और आज की शाम में पिता तेरे निकट आकर तेरे लोगों ने उस विश्राम को पाया है। धन्यवाद करते हैं, सब कुछ आपके हाथों में देते हैं। अच्छी नींद से सुलाएं, बुरे सपने, नेगेटिव थॉट्स, वो दुष्ट के गलत बातें इनके जीवन से दूर करते हैं, दूर करते हैं और इन्हें आजाद करें प्रभु। धन्यवाद देते हैं प्रभु। जितनी प्रार्थना विनतियां यूट्यूब कमेंट्स में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, टेलीग्राम के माध्यम से आए हैं, टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से आए हैं, खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ, मैं धन्यवाद देती हूँ कि आपने उन भाई बहनों की सुधि ली है, उनकी सुधि लेकर उनके प्रार्थना का उत्तर देने के लिए प्रभु आपने प्रभु उनके जीवन में कार्य किया है। मैं धन्यवाद करती हूँ। हर एक को आशीष दे, हर एक को बढ़ाएं, हर एक को पिता आपके वचन प्रार्थना संगति में बढ़ाएं। धन्यवाद करते हैं, यीशु के नाम से इस प्रार्थना को मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।